सो हाय गाइस, जैसे कि आप सबको पता है कि Samsung के अगर बात करें फ्यूचरिस्टिक smartphone में, जिसमें हमें Z Flip और Z Fold देखने को मिल जाते हैं। बेसिकली जो सभी स्मार्टफोन्स आपको जो दोनों कैटेगरी के बहुत ही एक प्रीमियम और एक काफ़ी फ्यूचरिस्टिक स्मार्टफोन्स देखने को मिल जाते हैं, चाहे वो बात हो Z Fold की या फिर Z Flip की। फ्लिप की अगर हम बात करें तो इसकी बहुत ही अच्छी लीक्स निकल आ, निकल कर आ चुकी है। इसकी डिस्प्ले का साइज, इसकी बिल्ड क्वालिटी, इसका प्रोसेसर, इसका कैमरा, हर एक चीज़ इस smartphone की कंफर्म हो चुकी है, क्योंकि ये जो smartphone आपको अगस्त के मंथ में लॉन्च होने, क्या ये smartphone आपके लिए एक वैल्यू फॉर मनी smartphone है या फिर अगर आप एक प्लान करें एक डिफरेंट सा smartphone बाई करने का तो आपके लिए ये smartphone अच्छा है या फिर आपको किसी और smartphone की तरफ जाना चाहिए। सबसे पहले अगर बात करें इस smartphone की मेन हाईलाइट्स की तो वो है इस smartphone की प्राइसिंग की। ये smartphone आपको अराउंड नाइन्टी थाउजेंड का देखने को मिल सकता है, जो कि बहुत ही एक एक्सपेंसिव smartphone देखने को मिलता है। बट ये smartphone एक फ्लिप smartphone है, यानी कि इसमें आपको कुछ डिफरेंट देखने को मिलता है। यानी कि अगर कंपेयर करें अदर smartphone से तो बहुत तो आपको सिंगल डिस्प्ले देखने को मिलती है, बट ये smartphone एक डिफरेंट स्टाइल हमें smartphone देखने को मिलता है। सबसे पहले अगर बात करें इस smartphone की फ्लिपनेस के बारे में तो यहाँ पर आपको डिस्प्ले का साइज तो वही सेम देखने को मिलेगा, डिजाइन भी इसका काफी हद तक सिमिलर देखने को मिलेगा। बैक साइड में ड्यूल कैमरा सेटअप भी देखने को मिलेगा, फ्रंट साइड में वही पंचोल कैमरा, बट इसका जो डिजाइन है वो अगर बात करें जिसके बेजल्स आपको काफी कम देखने को मिलेंगे और इसकी जो डिस्प्ले आपको बैक में देखने को मिलती है उसका थोड़ा सा डिजाइन आपको थोड़ा सा बिगर देखने को मिलेगा as compare to previous model से। बट अगर बात करें डिजाइन क्वालिटी की तो वो तो आपको बिल्कुल ही सिमिलर देखने को मिलेगी। यहाँ पर आपको डिजाइन के रिलेटेड इतना ज़्यादा चेंजेस नहीं है, बट बेजल्स में काफ़ी डिफरेंस यहाँ पे जो चेंजेस हमें देखने को मिल जाता है। और नेक्स्ट अपग्रेड की अगर हम बात करें वो जो है इसमें आपको वेट जो इसका काफ़ी कम देखने को मिलेगा as compare to Z Flip three से। Z Flip का वेट आपको थोड़ा सा ज़्यादा देखने को मिलता है, बट इसका अगर बात करें Z Flip 4 की तो इसका जो वेट आपको थोड़ा सा कम देखने को मिल सकता है, यानी कि इसमें आपको काफ़ी अच्छी आपको इन हैंड फील देखने को मिल सकती है। बेसिकली ये जो smartphone है वो एक पॉकेट साइज smartphone हमें देखने को मिल जाता है। आप इस smartphone को काफ़ी अच्छे से यूज़ कर सकते हैं, एक स्मॉल साइज smartphone हमें देखने और ये एक बिगर smartphone भी बन जाता है। तो बेसिकली नेक्स्ट पॉइंट की अगर हम बात करें तो प्रोसेसर आपको जैसे कि पता है एक स्नैपड्रैगन का देखने को मिलेगा, स्नैपड्रैगन एट जेन वन प्रोसेसर, जो कि हमें काफ़ी पावरफुल प्रोसेसर देखने को मिलता है। तो बेसिकली गेमिंग के लिए अगर आप एक smartphone प्लान करें नाइन्टी थाउजेंड का तो आपको यहाँ पर फुल बेनिफिट्स देखने को मिल जाएंगे, यहाँ पर आपको कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं देखने को मिलेगा। कैमरे की अगर हम बात करें तो कैमरा आपको बिल्कुल सेम प्रीवियस मॉडल जैसा ही हमें ट्वेल्व मेगापिक्सल का मेन कैमरा देखने को मिल जाएगा, जिसमें हमें ओ I S का सपोर्ट भी देखने को मिलेगा, फोर के सिक्सटी एफ पी एस की वीडियो रेजोल्यूशन देखने को मिल जाएगी। सेल्फी कैमरा आपको टेन मेगापिक्सल का देखने को मिल जाएगा। तो कैमरा वाइज इतना ज़्यादा इंप्रूवमेंट इस बार नहीं किया है Samsung ने, बट यहाँ पर थोड़ा सा आपको डिफरेंस देखने को मिल सकता है कैमरा क्वालिटी में, बट इतना ज़्यादा डिफरेंस हमें नहीं देखने को मिलता। अगर लास्ट में अगर बात करें इस smartphone की battery लाइफ तो वो तो आपको बिल्कुल सिमिलर देखने को मिलेगी, बट प्रोसेसर में जो इसके चेंजेस हमें देखने को मिलेगी उसके कारण इसकी battery लाइफ थोड़ी सी आपको डिफरेंट देखने को मिल सकती है। सो ये इसकी कुछ स्पेसिफिकेशन जो कि हमें जो है कंफर्म देखने को मिल जाती है। तो क्या ये smartphone आपको ले लेना चाहिए या फिर आपको किसी और smartphone की तरफ जाना चाहिए? तो बेसिकली अगर आप नाइन्टी थाउजेंड एक फ्यूचरिस्टिक smartphone में स्पेंड करना चाहते हो तो तब ये smartphone आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन हो सकता है। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर करना, साथ वाला बेल आइकन दबाकर ऑल पर सेलेक्ट जरूर करना ताकि आपको कोई नोटिफिकेशन मिस ना कर सके। तो मिलते हैं अगली बार एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।